अस्सलाम अलेकुम आज मैं आपसे शेर कर रही हूँ खीमा आलू कटलेज की रेसिपी बायनाजिया फरहान की इसकी रिटन रेसिपी इंस्टाग्राम पेच पे अवेलेबल है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है बहुती ईजी और बहुती टेस्टी खीमा आलू कटलेज बनाना शुरू करते है तो सबसे पहले दो कब खीमे को थोड़ा सा पानी दाल के अच्छी तरह उबाल लेंगी खीमे को अच्छी तरह उबालने के बाद ठंडा कर लेंगी और उसे एक बावल में ट्रांसफर करेंगी दो कब उबले हुए और मैश किये हुए आलू एट करेंगे मैंने यहाँ खीमे और आलू की कॉंटिटी सेम रखी हूँ टू टेवल स्पून अद्रक लस्टन और हरी मिर्च का पेस्ट एट करेंगी टू टी स्पून गरम मसाला एक लिम्बू का रस रीक कटा हुआ हरा धन्या और हरा पुदीना एट करेंगे टेस के हिसाफ से नमक एट करेंगी एक प्याले में आदा कब दूद ले लेंगे चार से पांच ब्रेट स्लैस के चारो कोने कट करके इसे डीप करके अच्छी तरह सोग कर लेंगी अच्छी तरह सोग करने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे आप चाहे तो पानी में भी सोग कर सकते हैं हलके हातों की मदद से सभी को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसे एक से दो घंटे मैरिनेशन के लिए छोड़ देंगे अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप डायरेक भी कटलेज बना के सिफ्राय कर सकते हैं एक से दो घंटा मैरिनेशन के बाद हातों को अच्छी तरह तेल की मदद से ग्रीस करेंगे और सबकी कटलेज की शेप दे देंगी अगर आपको लग रहा है के बैटर पतला हो गया है तो इसमें ब्रेट क्रम एट कर सकते हैं और अच्छी तरह मिक्स करके टिक्की बना लेंगे सभी को breadcrumb में coat कर लेंगे मैंने यहां fresh breadcrumb बनाई हूँ अगर आप चाहे तो ready made breadcrumb का भी इस्तिमाल कर सकते है एक pan में 1-4 cup oil add करेंगे जैसे ही तेल गरम हो जाए टिकी को बीट किये हुए egg में दालके आइस्ते आइस्ते pan में दालते जाएंगी अब वो एक side से golden brown हो जाए उसे पलट के दूसरी side से भी golden brown कर लेंगी दोनों side से golden brown होने के बाद अब हम इसे plate में निकालते जाएंगे तो हमारा खीमा अलू कटलेट बनके ready हो चुका है अब हम इसे green chutney, बारिक कटे हुए cabbage और बारिक कटे हुए गाजर के साथ सर्फ करेंगी इस recipe को जरूर try करें इसके feedback मुझसे मेरे comment box और instagram id पे pictures के साथ send कर सकते हैं instagram id की link description में दिया गया है ना खयाल रखे और मुझे अपनी दुआ में याद रखे आला हाफिज